सुप्रभात बच्चों, आज हम आपको हिंदी व्याकरण का पाठ पाँच पढ़ाएँगे, जो है शब्द विचार। शब्द, सबसे पहले है कि शब्द किसे कहते हैं? तो वर्णों का ऐसा समूह जिसका कोई अर्थ हो, शब्द कहलाता है। वर्ण क्या होता है? जो वर्ण होते हैं, उनका एक सार्थक समूह शब्द कहलाता है। सार्थक का मतलब होता है बच्चों, जिनका कोई अर्थ निकले। तो इसकी परिभाषा है, वर्णों का ऐसा समूह जिसका कोई अर्थ हो, शब्द कहलाता है। अब हम बात करेंगे कि पद किसे कहते हैं। पद भी क्या होता है? शब्द ही होता है, लेकिन ये पद तब कहलाता है, कोई भी शब्द पद तब कहलाता है जब वो वाक्य में प्रयोग होता है। तो इसकी परिभाषा हम इस प्रकार से दे सकते हैं कि शब्द जब वाक्य में प्रयोग होता है तो वो पद कहलाता है। इसकी परिभाषा ये भी दे रखी है कि व्याकरण के नियम में बंधे वाक्य में प्रयुक्त शब्द पद कहलाते हैं। लेकिन आप इसकी जो परिभाषा है ऐसे लिखोगे कि शब्द जब वाक्य में प्रयोग होते हैं तो वो क्या कहलाते हैं? पद कहलाते हैं। अब है बच्चों शब्दों का वर्गीकरण। हम शब्दों को किस तरह से वर्गीकृत कर सकते हैं? तो शब्दों का वर्गीकरण चार आधारों पर किया जाता है। नंबर एक, रचना के आधार पर। नंबर दो, उत्पत्ति के आधार पर। नंबर तीन, अर्थ के आधार पर। और नंबर चार, प्रयोग के आधार पर। तो हम शब्दों का वर्गीकरण चार प्रकार से कर सकते हैं: रचना के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर, अर्थ के आधार पर और प्रयोग के आधार पर। सबसे पहले हम बात करेंगे रचना के आधार पर शब्दों के भेद। तो रचना के आधार पर शब्दों के निम्नलिखित तीन भेद होते हैं। रचना के आधार पर जो शब्द होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। नंबर एक रूढ़ शब्द, नंबर दो यौगिक शब्द और नंबर तीन योगरूढ़ शब्द। रूढ़ शब्द वे शब्द जिनका परंपरागत अर्थ होता है, जिनको खंडित करने पर उनके खंड का कोई अर्थ नहीं होता, रूढ़ शब्द कहलाते हैं। बच्चों, जो शब्द क्या होते हैं, जिन शब्दों के अगर हम दो खंड करें, दो टुकड़े करें और दोनों टुकड़ों का कोई अर्थ न निकले, उन्हें रूढ़ शब्द कहते हैं। इसके उदाहरण हैं जैसे हाथ, आदमी, सुबह आदि। अगर हम इनको तोड़ें, जैसे आदमी है, आद और मी दो टुकड़े हैं तो दोनों का कोई अर्थ नहीं निकल रहा है, तो रूढ़ शब्द वे शब्द कहलाते हैं जिनके दो खंड करने पर दोनों खंडों का कोई अर्थ नहीं निकलता है, वह शब्द रूढ़ शब्द कहलाते हैं। अब है यौगिक शब्द। यौगिक शब्द वे शब्द होते हैं जो दो और दो से अधिक शब्दों के संयोग से बनते हैं।
और इनके टुकड़े करने पर दोनों टुकड़ों का अर्थ निकलता है। जैसे देखो, शिवालय, शिवधन आलय, दोनों का मतलब है शिव का भी और आलय का भी। सब्जी वाला, सब्जी धन वाला, दोनों का अर्थ है सब्जी और वाला, सब्जी वाला। अब है योगरूढ़ शब्द। योगरूढ़ शब्द भी दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बनते हैं, लेकिन ये किसी विशेष अर्थ के लिए रूढ़ हो जाते हैं। जैसे पीताम्बर, दो शब्दों से बना है, पीत और अंबर। पीत मतलब पीला, अंबर मतलब कपड़ा, लेकिन इसका एक विशेष अर्थ निकलता है, एक विशेष अर्थ के लिए ये रूढ़ हो गया है, जिसका मतलब है विष्णु। जैसे देखो पंकज, पंक और ज मतलब कीचड़ में उत्पन्न होने वाला, और ये विशेष अर्थ कमल के लिए यहाँ पे रूढ़ हो गया है, तो इसलिए इन्हें यौगिक रूढ़, योग रूढ़ शब्द कहेंगे। तो रचना के आधार पर शब्द तीन प्रकार के थे, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़ शब्द। अब हम स्रोत या उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद की बात करेंगे। हिंदी भाषा में उत्पत्ति के आधार पर शब्द पांच प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के। नंबर एक तत्सम शब्द, नंबर दो तद्भव शब्द, नंबर तीन देशज, नंबर चार विदेशी और नंबर पाँच मिश्रित शब्द। तत्सम शब्द, जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में बिना किसी परिवर्तन के आए हैं, उन शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। जो बिना किसी परिवर्तन के एज it is आप कह सकते हो, जो संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में आए हैं, उन शब्दों को तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे सूर्य, स्नेह, अग्नि, वायु आदि। तद्भव शब्द क्या होते हैं? जो शब्द संस्कृत भाषा से हिंदी भाषा में थोड़े बहुत परिवर्तन के साथ आए हैं, वे शब्द तद्भव शब्द कहलाते हैं। तद्भव शब्द के बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, जैसे अचरज, दुबला, पत्ता, सोना, ये सब क्या हैं? तद्भव शब्द के उदाहरण हैं। अब हम बात करेंगे देशज शब्द। देशज का मतलब है कि हमारे देश में बोले जाने वाली बोली और भाषा से जो शब्द हिंदी भाषा में आए हैं, उन शब्दों को देशज शब्द कहते हैं। जैसे लोटा, झुग्गी, पेट, पटाखा आदि, ये शब्द क्या हैं? देशज शब्द हैं। अब है विदेशी शब्द। जो शब्द विदेशों में प्रयुक्त होने वाली भाषा से हिंदी भाषा में आए हैं, उन शब्दों को विदेशी शब्द कहते हैं या विदेशज शब्द कहते हैं। इसमें अंग्रेजी के, पुर्तगाली, अरबी, तुर्की, फारसी, फ्रांसीसी, चीनी, जापानी आदि भाषा के शब्द हिंदी भाषा में आए हैं। मिश्रित शब्द। मिश्रित शब्द वे शब्द होते हैं जो शब्द दो या दो से अधिक भाषाओं के मेल से बनते हैं। जैसे घड़ी साज, घड़ी हिंदी का शब्द है, साज अरबी का शब्द है। रेल गाड़ी, रेल अंग्रेजी का शब्द है, गाड़ी हिंदी का शब्द है। लाठी चार्ज, लाठी हिंदी का शब्द है, चार्ज अंग्रेजी का शब्द है।
अब हम बात करेंगे अर्थ के आधार पर जो शब्द होते हैं वो छह प्रकार के होते हैं, अर्थात अर्थ के आधार पर शब्दों के छह भेद होते हैं। नंबर एक पर्यायवाची शब्द, नंबर दो विलोम शब्द, नंबर तीन एकार्थी शब्द, नंबर चार अनेकार्थी शब्द, नंबर पाँच श्रुति संभिन्नार्थक शब्द और नंबर छः अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो इनकी डिटेल्स बच्चों हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।